हेलो दोस्तों, आप सभी का मेरे यूट्यूब चैनल में स्वागत है। आज हम झारखंड बजट पार्ट टू के बारे में देखेंगे, जहां पे हम लोग बात कर रहे थे अलग-अलग क्षेत्रों में कितने कितने रुपए का प्रावधान किया गया है, कितने कितने बजट में आवंटित किए गए हैं, कौन से योजनाएं लागू की गई हैं। ठीक है, तो हम इससे पहले जो पार्ट वन वीडियो था उसमें हम लोगों ने चार क्षेत्रों के बारे में देख लिया था। तो हम लोगों ने किस किस क्षेत्र के बारे में देख लिया था? कृषि के बारे में देख लिया था, उसके बाद पंचायती राज के बारे में देख लिया था, ठीक है, पंचायती राज के बारे में, उसके बाद हम लोगों ने ग्रामीण विकास के बारे में देख लिया था, उसके बाद हम लोगों ने देख लिया था जल संसाधन के बारे में, जल संसाधन। तो ये चार क्षेत्रों के बारे में हम लोगों ने देख लिया था कि कितने कितने रुपए का प्रावधान किया गया है और कौन-कौन सी योजनाएं चल रही है और कौन सी योजनाएं पूरी होने वाली है, कौन सी नई योजनाएं लागू की गई है। अब हम यहाँ से आगे देखेंगे। तो सबसे पहला जो यहाँ पे है वो क्या है? महिला बाल विकास एवं सामाजिक सुरक्षा। तो इसमें क्या-क्या किया गया है प्रावधान? तो जो सब क्या लिखा हुआ है, हर निर्बल निर्धन हेतु राज्य सरकार द्वारा यूनिवर्सल पेंशन की परिकल्पना की गई है। इस योजना को लागू करने के पश्चात अब तक कितने लोग अभी तक इससे लाभान्वित हो चुके हैं? तो दो लाख नब्बे हज़ार लोग। ठीक है, तो ये आपसे क्वेश्चन पूछ सकता है कितने लोग लाभान्वित हो चुके हैं, किससे? यूनिवर्सल पेंशन स्कीम के द्वारा। ठीक है, और वित्तीय वर्ष दो हज़ार बाईस तेईस में जो भी शेष बचे लोग हैं उसको आच्छादित किया जाएगा, मतलब उसको भी लाभ पहुंचाया जाएगा। और आने वाले वित्तीय वर्ष दो हज़ार बाईस तेईस में आंगनबाड़ी केंद्र में उपस्थित होकर क्या होगा, पोषाहार एवं शिक्षा जैसी मूलभूत ज़रूरतों की प्राप्ति करें। इसके लिए क्या-क्या योजना लागू किया, किया गया है? तो देखिए, गर्म पोशाक, वुलन यूनिफॉर्म ये वितरित किया जाएगा और इसके साथ जो है पौष्टिक आहार के लिए क्या किया जाएगा, अंडा वितरित किया जाएगा। ठीक है, दो काम है, एक तो पोषाहार के लिए, तो पोषाहार के लिए क्या चाहिए, अंडा वितरित किया जाएगा, और दूसरा गर्म पोशाक। ठीक है, कहाँ पे, आंगनबाड़ी केंद्रों में। और इसके द्वारा, इसके अलावा और क्या-क्या किया गया है आंगनबाड़ी केंद्रों के लिए, जो पोषाहार है यानी खाना बनाने के लिए बर्तन, ठीक है, बर्तन दिया जाएगा, बर्तन का वितरण किया जाएगा। और इसके अलावा जो पानी है स्वच्छ पेयजल के लिए क्या हो जाएगा, वाटर प्यूरीफायर लगाया जाएगा, ठीक है, एकक जल शोधक यंत्र। तो ये कहाँ पे फैसिलिटी मिलेगा, ये आंगनबाड़ी केंद्र में मिलेगा। तो यहाँ पे आप चार चीज़ें हो गई, एक तो हो गया अंडा मिलेगा, गर्म पोशाक मिलेगा, वाटर प्यूरीफायर पानी के लिए और एक खाना पकाने के लिए बर्तन। उसके बाद आगे है विद्यालय से बाहर तेईस हज़ार किशोरियों एवं युवतियों का चयन शिक्षा प्राप्ति के लिए किया गया है और आने वाले वित्त वर्ष में कम से कम चौदह हज़ार किशोरियों एवं युवतियों का आठवीं या दसवीं पाठ्यक्रम में नामांकित करने का प्रस्ताव। तो कितने बच्चों का, किशोरी और युवतियों का नामांकन कराने का प्रस्ताव है? तो कम से कम चौदह हज़ार, ठीक है। और आने वाले वित्तीय वर्ष में महिला एवं महिला बाल विकास एवं सामाजिक सुरक्षा के लिए कितना रुपए का बजट आवंटित किया गया है? पाँच हज़ार सात सौ बयालीस दशमलव बत्तीस थ्री टू करोड़, ठीक है। आगे हम लोग देखते हैं, अब आगे है स्कूली साक्षरता, स्कूली साक्षरता, स्कूली शिक्षा एवं साक्षरता विभाग विद्यालय के छीजन दर को कम करने हेतु नवाचार किए जा रहे हैं, जिसके परिणाम स्वरूप राज्य के एक हज़ार आठ सौ अट्ठाईस पंचायत को जीरो ड्रॉप आउट घोषित किया गया। तो दोस्तों यहाँ पे जीरो ड्रॉप आउट का मतलब आपको समझना है, तो कितने पंचायत को जीरो ड्रॉप आउट घोषित किया गया है? एक हज़ार आठ सौ अट्ठाईस, ठीक है। जीरो ड्रॉप आउट का मतलब कोई भी वहाँ से बच्चे जो है स्कूल नहीं छोड़ रहे हैं, मतलब बीच में से हम पढ़ाई अगर छोड़ देते हैं तो उसको कहा जाता है ड्रॉप आउट कर जाना, ठीक है। तो और आने वाले जो वित्तीय वर्ष है उसमें कितने लोगों को इसमें ऐड किया जाएगा? एक हज़ार पंचायत को ऐड किया जाएगा जहाँ पे जीरो ड्रॉप आउट होगा। यानी कि अभी वर्तमान में कितनी जीरो ड्रॉप आउट पंचायत है? अठारह सौ अट्ठाईस। आने वाले वित्तीय वर्ष में कितने और पंचायत को बनाया जाएगा जीरो ड्रॉप आउट? एक हज़ार को, ठीक है। ये लक्ष्य रखा गया है। वैश्विक महामारी के दौरान राज्य के लगभग छः लाख बच्चे विद्यालय से बाहर हो गए थे, जिसमें से लगभग चार लाख तेईस हज़ार विद्यार्थी ने नामांकन पुनः विद्यालय में कराया गया है और शेष विद्यार्थियों हेतु सेतु पाठ्य योजना प्रारंभ की गई। तो यहाँ पे एक क्वेश्चन बन सकता है कि सेतु पाठ्य योजना क्या है? सेतु पाठ्य योजना क्या है? तो ये योजना क्या है? कोविड से प्रभावित होने के कारण जो भी बच्चे विद्यालय से बाहर हो गए थे उनको पुनः नामांकित कराकर विद्यालय में लाना, ठीक है, ये योजना है।
सेतु पाठ्य योजना। नेक्स्ट है, गुणवत्तापूर्ण शिक्षा को सुनिश्चित करने हेतु बच्चों के निदानात्मक शिक्षा रिमेडियल क्लासेस प्रारंभ किया गया है। और इसके लिए कितने का प्रावधान किया गया है? चालीस करोड़ का प्रावधान किया गया है। ठीक है, गुणवत्तापूर्ण शिक्षा मिले इसलिए बच्चों को क्या हुआ, निदानात्मक शिक्षा की व्यवस्था की गई है। आगे देखिए, पारा शिक्षक जो है, पारा शिक्षक का मानदेय बढ़ाया गया है, यानी कि जो पार प्रशिक्षित पारा शिक्षक हैं उसके मानदेय में चालीस प्रतिशत की बढ़ोतरी की गई है। ठीक है, चालीस प्रतिशत की बढ़ोतरी की गई है। और जो टेट पास प्रशिक्षित पारा शिक्षक हैं उसके मानदेय में पचास प्रतिशत की बढ़ोतरी की गई है। तो आप इसे याद रखेंगे। पारा शिक्षक को अब जो है वो पारा शिक्षक ना कहकर सहायक शिक्षक कहा जाएगा। ठीक है, पारा शिक्षक का नाम बदल गया है, अब इसे क्या कहा जाएगा, सहायक शिक्षक कहा जाएगा। और इन शिक्षकों का जो मानदेय होगा वह राज्य योजना के अंतर्गत 600 करोड़ रुपये का जो है अतिरिक्त प्रावधान किया गया है। यानी कि यहाँ जो 40% बढ़ेगा प्रशिक्षित पारा शिक्षकों का और टेट पार्ट टेट पास प्रशिक्षित पारा शिक्षकों का 50%, तो उसके लिए अतिरिक्त जो है 600 करोड़ का प्रावधान किया गया है। उसके बाद मध्याह्न भोजन के अंतर्गत अतिरिक्त पोषाहार जैसे अंडा, फल, इसके लिए कितना आवंटित किया गया है, 136 करोड़। गुणवत्तापूर्ण की शिक्षा की प्राप्त संप्राप्ति हेतु ज्ञानोदय योजना, ठीक है, ज्ञानोदय योजना क्या है, तो ये भी अभी हम लोगों ने सेतु पाठ्य योजना देख लिया। अब यहाँ पे दूसरा योजना है ज्ञानोदय योजना। इसमें क्या होगा कि विद्यालय में गणित और विज्ञान का लैब बनाया जाएगा। ठीक है, पहला काम तो ये होगा कि विज्ञान और गणित का लैब बनाया जाएगा और जो शिक्षक है उनको टैब दिया जाएगा, यानी कि कितने शिक्षक को, बयालीस हज़ार शिक्षकों को जो है, शिक्षकों को बयालीस हज़ार टैब उपलब्ध किया जाएगा। किस लिए, डिजिटल शिक्षा को बढ़ावा देने के लिए। तो दोस्तों आपको याद रखना है कि ज्ञानोदय योजना क्या है, तो इसके तहत जो है गणित और विज्ञान का लैब बनाया जाएगा और दूसरा शिक्षकों को टैब उपलब्ध कराया जाएगा। कुल चौरासी मॉडल विद्यालय, ठीक है, कुल चौरासी मॉडल विद्यालय में क्या होगा, हॉस्टल का निर्माण होगा और परिवहन के लिए वाहन उपलब्ध कराने की योजना है। ठीक है, और ऐसा किस लिए किया जाएगा, तो विद्यार्थियों का नामांकन बढ़ाने के लिए।
आगे देखते हैं राज्य में कितना, देखिए यहाँ पे एक इम्पोर्टेंट क्वेश्चन है कि राज्य में कितना कस्तूरबा गांधी बालिका विद्यालय है, तो कितना है 203 अभी संचालित है। उसमें क्या होगा, छात्रा छात्राओं के लिए रहने के लिए छात्र छात्रावास का निर्माण कराया जाएगा, उसके लिए 200 करोड़ रुपए का जो है प्रावधान किया गया है। आने वाले वित्तीय वर्ष में क्या होगा, एक यहाँ पे याद रख सकते हैं जिला पुस्तकालय का निर्माण किया जाएगा, ठीक है। ये काफ़ी अच्छा शुरुआत है, जिला पुस्तकालय का निर्माण किया जाएगा और कैसे होगा ये चरणबद्ध तरीके से, मतलब एक एक करके होगा, ठीक है। तो जिला पुस्तकालय आप इसे याद रखेंगे। उसके बाद जो भी बच्चे रांची में कंपटीशन की तैयारी कर रहे हैं उनके लिए क्या होगा, एक वृहद, ठीक है, वृहद रीडिंग रूम का निर्माण कराया जाएगा, ठीक है। तो आप इसे याद रखेंगे, काफ़ी ये इम्पोर्टेंट है कि रीडिंग रूम, वृहद रीडिंग रूम किसके लिए बनाया जाएगा, जो भी कंपटीशन की तैयारी कर रहे हैं उनको सुविधा देने के लिए। और स्कूली शिक्षा एवं साक्षरता के लिए कितने करोड़ रुपए का बजट में प्रस्ताव किया गया है, ग्यारह हज़ार। तो दोस्तों ये पैसा इंपॉर्टेंट नहीं है, इंपॉर्टेंट है कि योजना क्या क्या लागू की गई है। तो जैसे जिला पुस्तकालय निर्माण कराया जाएगा, रीडिंग रूम बनाया जाएगा, उसके बाद सेतु पाठ्य योजना लाया गया है, ठीक है। तो इस तरह की जो भी शुरुआत की गई है उसे आप याद रखेंगे। उसके बाद हम लोग देखते हैं उच्च एवं तकनीकी शिक्षा। उच्च एवं तकनीकी शिक्षा में क्या क्या किया गया है, तो ग्रॉस इनरोलमेंट रेशियो, ठीक है, ग्रॉस इनरोलमेंट रेशियो, इसका मतलब हुआ कि जो इनरोलमेंट होता है, जो नामांकन होता है उसमें वृद्धि करना, ठीक है। तो इसमें बढ़ोतरी और सुलभतापूर्ण सुलभतापूर्वक गुणवत्तापूर्ण शिक्षा उपलब्ध कराने के उद्देश्य से क्या होगा, विभिन्न कदम उठाए गए हैं। और इसके बाद यहाँ पे देखिए क्या सरकार ने किए हैं। राज्य सरकार द्वारा कुल तैंतीस नए डिग्री महिला कॉलेज के लिए सभी पद, प्रकार के पदों का सृजन की कार्रवाई की जा रही है। आने वाले वर्ष में क्या होगा, इसमें पठन पाठन का कार्य प्रारंभ कर दिया जाएगा, ठीक है। उसके बाद गोला में क्या होगा, एक डिग्री कॉलेज का निर्माण होगा। गोला किस जिला के अंतर्गत है, तो रामगढ़ जिला के अंतर्गत में आता है। और झारखंड के जो भी छात्र छात्राएं हैं उसको उच्चतर शिक्षा में बाधा को दूर करने के लिए क्या होगा, गुरुजी क्रेडिट कार्ड स्कीम को लॉन्च किया गया है, ठीक है।
लॉन्च करने का प्रस्ताव है। उच्चतर शिक्षा में बाधा, तो यहाँ पे आप क्वेश्चन पूछा जा सकता है कि गुरुजी क्रेडिट कार्ड स्कीम क्या है। तो जो भी बच्चे हैं उसको उच्चतर शिक्षा में बाधा नाम आए, ठीक है, यानी उच्चतर शिक्षा में बाधा को दूर करने के लिए गुरुजी क्रेडिट कार्ड स्कीम शुरुआत करने का प्रस्ताव रखा गया है। उसके बाद क्षेत्रीय विज्ञान केंद्र रांची में क्या होगा, भारत सरकार के सहयोग से एक साइंस सिटी का निर्माण किया जाएगा। तो क्वेश्चन आपसे पूछा जा सकता है कि भारत में सॉरी साइंस सिटी का निर्माण किसकी मदद से किया जाएगा, तो भारत सरकार के द्वारा की मदद से। आने वाले वित्तीय वर्ष में क्या होगा, दुमका और देवघर में तारामंडल बनेगा। रांची में साइंस सिटी और दुमका देवघर में तारामंडल। और तकनीकी शिक्षा के लिए जो है दो हज़ार छब्बीस दशमलव एक तीन करोड़ रुपये का प्रावधान किया गया है। अब हम लोग देखते हैं स्वास्थ्य चिकित्सा शिक्षा एवं परिवार कल्याण, ठीक है, इसमें क्या क्या किया गया है। ये देखिए सबसे इम्पोर्टेंट पॉइंट यहाँ पे है, जो पिछले वर्ष का बजट था उससे सत्ताईस प्रतिशत जो है अधिक रुपए का बजट इस बार पेश किया गया है। इसे आप याद रखेंगे कि सत्ताईस प्रतिशत जो है अधिक लास्ट ईयर से, यानी कि दो हज़ार इक्कीस बाईस के बजट से सत्ताईस प्रतिशत अधिक। और क्या क्या होगा इस वर्ष में निम्नलिखित योजनाएं प्रस्तावित हैं। तो सबसे पहला क्या है, जो जिला अस्पताल है उसको अपग्रेड किया जाएगा। कितने, तीन सौ बिस्तरों वाले अस्पताल में अपग्रेड किया जाएगा, ठीक है। उसके बाद क्या है, पहल के आधार पर रिनपास कांके, रिनपास कहाँ पे है, कांके है, वहाँ पे खाली ज़मीन पर जो है मेडिको सिटी की स्थापना की जाएगी। और ये किस कैसे की जाएगी, पीपीपी मोड पर, यानी कि पब्लिक प्राइवेट पार्टनरशिप के द्वारा। रिम्स और एमजीएम में और शहीद निर्मल महतो कॉलेज का सुदृढ़ीकरण का प्रस्ताव है। दोस्तों ये शहीद निर्मल महतो जो है, Shaheed Nirmal Mahato medical sorry medical college, ये है जो धनबाद का पीएमसीएच है, उसी का नाम बदल के शहीद निर्मल महतो मेडिकल कॉलेज किया गया है। आप इसे याद रखेंगे। सरायढेला, खूंटी और लोहरदगा में क्या होगा, अनुमंडल अस्पताल, ये उतना इम्पोर्टेंट नहीं है। उसके बाद है आयुष्मान भारत मुख्यमंत्री जन आरोग्य योजना के तहत अधिकतम सार्वजनिक और निजी, हाँ यहाँ पे देखिए एक जो भी आयुष्मान भारत योजना है, आयुष्मान भारत मुख्यमंत्री जन आरोग्य योजना, उसमें जो भी लाभार्थी होंगे उनको कैशलेस उपचार की सुविधा प्रदान करने का प्रस्ताव रखा गया है।
ये उसके बाद क्या है, जो भी निर्माणाधीन सार्वजनिक स्वास्थ्य भवन है उसको पूरा करने का है, उसमें जो भी मशीन है, व्यवस्था है, उसको पूरा करने का प्रस्ताव है। और जो दूरस्थ ग्रामीण क्षेत्र है वहाँ पे प्राथमिक स्वास्थ्य केंद्र में क्या होगा, टेलीमेडिसिन की सेवा जो है इस शुरू की जाएगी। और यहाँ पे देखिए, यहाँ पे जो भी सुदूर ग्रामीण क्षेत्र है वहाँ पे जो लोग रह रहे हैं उनको चिकित्सा सुविधा प्रदान करने के लिए क्या होगा, हाट बाजार में मोबाइल क्लिनिक के माध्यम से प्राथमिक स्वास्थ्य सेवा उपलब्ध कराना ये योजना है। तो मोबाइल क्लिनिक कहाँ पे शुरू की जाएगी, तो जो सुदूर ग्रामीण क्षेत्र है वहाँ पे उनके लोगों के लिए। उसके बाद जो भी पीवीटीजी के लोग हैं, यानी कि अत्यंत कमज़ोर जनजातीय समुदाय, ठीक है, उनके परिवार को स्वास्थ्य सुविधा उपलब्ध कराने के लिए क्या होगा, एक शुरुआत की गई है बाइक एम्बुलेंस सेवा, ठीक है। तो बाइक एम्बुलेंस सेवा शुरू की गई है किसके लिए, पीवीटीजी के लिए। तो आपसे क्वेश्चन पूछा जा सकता है कि बाइक एम्बुलेंस सेवा किसके लिए शुरू की गई है, तो ऑप्शन में मान लो एस सी दे दिया, ऑप्शन ए, बी में एस सी एस टी दे दिया, सी में ओ बी सी दे दिया और डी में पी वी टी जी, ठीक है। तो किसके लिए होगा, पी वी टी जी के लिए। तो यहाँ पे क्या क्या हो गया, टेलीमेडिसिन आप याद रखेंगे ग्रामीण क्षेत्र के लिए, और मोबाइल क्लिनिक ये भी ग्रामीण क्षेत्र के लिए, और बाइक एम्बुलेंस जो है ये भी ग्रामीण लेकिन पीवीटीजी समुदाय के लिए। उसके बाद नेक्स्ट है पेयजल एवं स्वच्छता। ये क्या है, 2024 तक जो है सभी घरों में नल से शुद्ध पेयजल को उपलब्ध कराने का प्रस्ताव है, ठीक है। उसके बाद साहेबगंज, गोड्डा, दुमका, पाकुड़ के लोगों को नदी के नदी से नल द्वारा शुद्ध पेयजल उपलब्ध कराने का कार्य प्रारंभ कर दिया गया है। और जहाँ पे नहीं है वहाँ पे क्या होगा, वैसे क्षेत्र में सोलर आधारित लघु ग्रामीण जलापूर्ति योजना से आच्छादित किया जा रहा है। और यहाँ पे सबसे इम्पोर्टेंट ये देखिए, सभी पंचायत में पाँच पाँच अदद प्रति पंचायत की दर से नलकूप निर्माण की कार्रवाई की जा रही है, ठीक है। प्रत्येक पंचायत में पाँच पाँच नलकूप लगेगा। उसके बाद है खाद्य सार्वजनिक वितरण एवं उपभोक्ता मामले। इसमें क्या होगा, झारखंड राज्य खाद्य सुरक्षा योजना के तहत राष्ट्रीय खाद्य सुरक्षा अधिनियम के अधीन वर्तमान में 9 लाख, देखिए यहाँ पे देखिए दोस्तों दो तरह का कार्ड होता है, एक होता है अंत्योदय कार्ड, एक होता है पीएचएच कार्ड, ठीक है। तो अंत्योदय जो कार्ड है उसमें नौ लाख लाभार्थी है, नौ लाख परिवार हैं, ठीक है। तो इनको जो जिनके पास अंत्योदय कार्ड है उनको प्रति परिवार जो है पैंतीस किलोग्राम, ठीक है, पैंतीस किलोग्राम एक रुपये प्रति किलो के दर से, ठीक है। यहाँ पे आपको अच्छे से लिख देता हूँ। जो अंत्योदय कार्ड है उनको प्रति परिवार पैंतीस किलो अनाज मिलता है, यानी कि पैंतीस किलो चावल, और एक केजी एक केजी का दाम कितना लिया जाता है, एक रुपये, ठीक है। एक रुपये के दर से पैंतीस किलो अनाज मिलता है प्रति परिवार। और उसके बाद जो पीएचएच कार्ड धारी है, ठीक है, उनको प्रति व्यक्ति पाँच के जी, वो भी एक रुपये के दर से मिलता है, ठीक है। ये जो पैंतीस किलो है प्रति परिवार है, ये प्रति व्यक्ति है पाँच किलो। और इसमें जो लाभार्थी है वो नौ लाख है, इसमें दो करोड़ अट्ठाईस लाख, ठीक है। और कहा गया है जिनके पास ना तो अंत्योदय है ना पीएचएच कार्ड है, उनको वैसे पंद्रह लाख लाभुक है और उनको प्रति व्यक्ति पाँच किलोग्राम खाद्यान्न एक किलो एक रुपये प्रति किलोग्राम की दर से उपलब्ध कराया जा रहा है। और इस लक्ष्य को जो है पंद्रह लाख से बढ़ाकर बीस लाख करने का प्रस्ताव है, ठीक है। उसके बाद कुपोषण की समस्या को दूर करने से के उद्देश्य से क्या होगा, दाल वितरण योजना प्रारंभ की गई है। तो दाल वितरण योजना प्रारंभ किस लिए की गई है, तो कुपोषण की समस्या को दूर करने के लिए, क्योंकि दाल में प्रोटीन होता है। अब इसके तहत जो है जो भी परिवार है उसको प्रति माह एक किलोग्राम एक रुपये के दर से दाल दिया जाएगा, ठीक है। और बाईस तेईस में खाद्य इसके लिए जो बजट आवंटित किया गया है वो पच्चीस सौ बावन करोड़ अंठावन लाख रुपए का बजट आवंटित किया गया है। अब हम लोग आगे देखते हैं श्रम नियोजन प्रशिक्षण एवं कौशल विकास। तो स्थानीय उम्मीदवारों को नियोजन अधिनियम 2021 गठित किया गया है, ठीक है। इसके तहत क्या है, जो भी निजी क्षेत्र के, मैं यहाँ पे इसको बता दूँ, जो भी निजी क्षेत्र के कंपनी है वो वो अगर चालीस हज़ार रुपये का वेतन दे रहे हैं, ठीक है, तो चालीस हज़ार वेतन की जो भी पोस्ट है उसमें पचहत्तर प्रतिशत स्थानीय लोगों को जॉब देना अनिवार्य है, ठीक है। जो है चालीस हज़ार पद जो है मासिक वेतन, उसके लिए जो है पचहत्तर प्रतिशत स्थानीय उम्मीदवारों को ही नियोजित किया जाएगा, ठीक है। तो ये स्थानीय उम्मीदवारों का नियोजन अधिनियम 2021 का प्रावधान है। और आने वाले जो वित्त वर्ष है उसमें मुख्यमंत्री सारथी योजना प्रारंभ किया जाएगा, ठीक है। और इस योजना के तहत क्या होगा, जो भी डिग्री प्राप्त युवा हैं उनको रोज़गार करने के लिए विभिन्न प्रतियोगिता परीक्षा की तैयारी कराई जाएगी। तो आपसे पूछा जा सकता है कि मुख्यमंत्री सारथी योजना क्या है, तो इसके तहत जो है युवाओं को प्रतियोगिता परीक्षा की तैयारी कराई जाएगी, ठीक है। उसके बाद झारखंड कौशल विकास मिशन सोसाइटी द्वारा 2022-23 में एक लाख, ठीक है, तो इसे भी आप याद रखेंगे कितने युवाओं को कौशल विकास प्रशिक्षण देने का लक्ष्य रखा गया है, तो एक लाख, ठीक है। तो यहाँ पे सबसे जो इम्पोर्टेंट पॉइंट हो गया, एक तो हो गया कि निजी क्षेत्र में कितने प्रतिशत स्थानीय को चालीस हज़ार रुपये के वेतन वाले पद के लिए आर लाभ मिलेगा नियोजन करने का स्थानीय को, तो पचहत्तर प्रतिशत। मुख्यमंत्री सारथी योजना क्या है, तो इसके तहत प्रतियोगिता परीक्षा की तैयारी कराई जाएगी। और नेक्स्ट है जो कौशल विकास कार्यक्रम के द्वारा कितने लोग, कितने युवाओं को प्रशिक्षित किया जाएगा, तो एक लाख। और बजट कितना है, पाँच सौ नब्बे करोड़ सत्तर लाख, ठीक है। आगे हम लोग देखते हैं अनुसूचित जात, जनजाति, अनुसूचित जाति, अल्पसंख्यक एवं पिछड़ा वर्ग कल्याण, इनके लिए क्या है, मुख्यमंत्री रोजगार सृजन योजना। इसके तहत क्या होता है कि सस्ता, सस्ते दर पर जो है ऋण दिया जाता है, ठीक है, किनको, S C, S T, O B C और अल्पसंख्यक को। और इस योजना के तहत अधिकतम चालीस प्रतिशत या फिर अधिकतम पाँच लाख रुपए की सब्सिडी देने का भी प्रावधान है। तो आप इसे याद रखेंगे कि मुख्यमंत्री रोजगार सृजन योजना क्या है, तो इसे सस्ते दर पर ऋण दिया जाता है किसे, S C, S T, O B C और अल्पसंख्यक को, माइनॉरिटी को, ठीक है।
चालीस प्रतिशत या फिर अधिकतम पाँच लाख रुपए का जो है सब्सिडी दिया जाता है, अनुदान दिया जाता है। उसके बाद जो वित्तीय वर्ष बाईस तेईस है, इस योजना को विस्तृत रूप से लागू करने का प्रस्ताव है, जिसके लिए कुल सौ करोड़ का राशि प्रावधानित की जा रही है, ठीक है। और आने वाले वित्तीय वर्ष में चौदह एकलव्य आवासीय विद्यालय, नौ आश्रम विद्यालय और चार पीवीटीजी आवासीय विद्यालय और एक अनुसूचित जनजाति आवासीय उच्च विद्यालय का संचालन प्रारंभ करने का लक्ष्य, यानी कि चौदह एकलव्य विद्यालय, नौ आश्रम विद्यालय और चार पीवीटीजी, ठीक है, पीवीटीजी और एक अनुसूचित जाति शेड्यूल ट्राइब हायर स्कूल, ठीक है, उच्च विद्यालय हाई स्कूल, ये लक्ष्य रखा गया है। और जो 2022-23 आने वाला वित्त वर्ष है उसमें मारांग गोमके जयपाल सिंह मुंडा पारदेशी छात्रवृत्ति योजना, इसका दायरा को बढ़ाया गया है। और दायरा बढ़ाने के साथ साथ क्या हुआ है, इस, इस योजना के तहत क्या होता है, विदेश में बच्चों को भेजा जाता था। तो अभी इस योजना को बढ़ा, इसमें क्या किया गया, दायरा को बढ़ाया गया है। मतलब क्या है कि अनुसूचित जाति, अल्पसंख्यक और पिछड़ा वर्ग के छात्र छात्राओं को यूनाइटेड, देखिए पहले ये था कि एस सी एस टी के लिए था, अब जो है अल्पसंख्यक और पिछड़ा वर्ग को भी इसमें ऐड किया गया है। तो पहले पहले सॉरी पहले इस योजना के तहत यानी मरांग गोमके जयपाल सिंह मुंडा योजना के तहत पहले एसटी, ठीक है, सिर्फ एसटी के लिए था कि वो बाहर जाके विदेशों में, यानी कि विदेशों में कहाँ, जैसे UK, United Kingdom, Northern Ireland, ठीक है, जैसे वहाँ के कुछ विश्वविद्यालय जैसे कैम्ब्रिज विश्वविद्यालय, ऑक्सफोर्ड विश्वविद्यालय में <clears throat> जाके पढ़ाई कर सकते थे। लेकिन अब क्या है, अनुसूचित जाति यानी एससी, अल्पसंख्यक और पिछड़ा वर्ग के छात्र भी अब वहाँ जाके पढ़ाई कर सकते हैं। क्या क्या कर सकते हैं, मास्टर्स कर सकते हैं, एमफिल कर सकते हैं, फुल डिग्री प्रोग्राम ग्रहण कर सकते हैं, ठीक है। तो आप इसे याद रखेंगे कि मरांग गोमके जयपाल सिंह मुंडा किसके किसके लिए है, एससी के लिए, एसटी के लिए, ओबीसी के लिए और माइनॉरिटी के लिए, ठीक है।
और इसके बाद आगे है ये जो जनजातीय समुदाय के पवित्र स्थल होते हैं, जैसे सरना हो गया, जाहिर स्थान, हलगढ़ी, मनसा, इसके विकास के लिए चारदीवारी का निर्माण, पेयजल स्वच्छ, ये सब तो है। इसमें कितना प्रावधान किया ये इतना ज़रूरी नहीं है। कब्रिस्तान घेराबंदी के लिए ये भी उतना कुछ खास नहीं है। आगे देखते हैं। अब देखिए वन पर्यावरण एवं जलवायु परिवर्तन, इसके तहत ये यहाँ पे इम्पोर्टेंट है, काफ़ी इम्पोर्टेंट कि 2019 से 21 तक में जो वन क्षेत्र है उसमें ग्यारह हज़ार हेक्टेयर की वृद्धि हुई है और वित्तीय वर्ष में एक लाख अठहत्तर हज़ार पौधे का रोपण किया जा रहा है और इस आने वाले वित्तीय वर्ष में इसको बढ़ाकर दो लाख छप्पन हज़ार करने का प्रस्ताव है। और सभी ज़िलों में सात सौ तिरपन, कितने? सात सौ, ठीक है, सभी ज़िलों में यानी चौबीस ज़िलों में सात सौ तिरपन किलोमीटर नदी तट वृक्षारोपण, यानी कि दोस्तों ये अगर नदी है, ठीक है, तो इसके जो ये तट है यहाँ पे ये क्या होगा, पौधा लगाया जाएगा, वृक्षारोपण किया जाएगा। और सभी ज़िलों में टोटल जो है सात सौ तिरपन किलोमीटर तक जो है वृक्षारोपण किया गया है और आने वाला जो वित्तीय वर्ष है उसमें 115 किलोमीटर का प्रस्ताव रखा गया है। नामकुम में बायोडाइवर्सिटी पार्क बनाया जाएगा। क्यों बनाया जाएगा? इको टूरिज्म को विकसित करने के लिए। इको टूरिज्म, देखिए यहाँ पे क्या कहा गया है कि जो नामकुम में बायोडाइवर्सिटी पार्क है उसको पीपीपी मोड के तहत इको टूरिज्म पार्क के रूप में विकसित किया जाएगा। ठीक है, पीपीपी मोड पर आपसे पूछा जा सकता है कि बायोडाइवर्सिटी पार्क कहाँ पे है, तो वो नामकुम में है, आप इसे याद रखेंगे। उसके बाद जो पलामू व्याघ्र संरक्षण फाउंडेशन अनुदान है, इसके नाम से एक योजना शुरू की गई है और इसका काम क्या है, इस योजना का क्या होगा, इसमें जो पलामू व्याघ्र आरक्ष है, ठीक है, वहाँ पे वन प्राणी है जो भी है उनकी सुरक्षा की जाएगी, उसके भोजन का प्रबंध किया जाएगा और उसका विकास किया जाएगा। ठीक है, तो एक फंड बनाया गया है, ठीक है, उस फंड का क्या नाम है, एक फंड बनाया गया है पलामू व्याघ्र संरक्षण फाउंडेशन। ठीक है, तो इसके तहत क्या होगा, जो वन प्राणी है उसकी सुरक्षा, भोजन, विकास का कार्य किया जाएगा और इसके लिए जो है एक हज़ार उन्नीस इतना करोड़ रुपए का बजट का प्रावधान किया गया है।
अब हम लोग देखते हैं जो पथ निर्माण विभाग, तो पथ निर्माण विभाग के लिए क्या है, जो गठन, जब राज्य का गठन हुआ था उसमें जो पथ थे उसकी लंबाई मात्र चौवन सौ किलोमीटर थी, लेकिन अब यह बढ़कर कितना हो गया, बारह हज़ार सात सौ छत्तीस किलोमीटर। तो आप इसे याद रखेंगे कि अभी वर्तमान में जो समय पथ है उसकी लंबाई कितनी है, तो बारह हज़ार बारह हज़ार सात सौ छत्तीस किलोमीटर, बारह हज़ार सात सौ छत्तीस किलोमीटर, ठीक है। उसके बाद आने वाले जो वित्तीय वर्ष है उसमें 1200 किलोमीटर पथ को क्या होगा, वाइडनिंग किया जाएगा और 20 पुल पुलिया का निर्माण किया जाएगा। रांची में जाम की समस्या के लिए क्या होगा, रिंग रोड, फ्लाईओवर ये सब बनाया जाएगा। ये कहाँ से कहाँ तक बनेगा वो उतना कोई ख़ास नहीं है। रिंग रोड के प्रमुख रेडियल रोड के चौड़ीकरण एवं मजबूतीकरण का कार्य का भी प्रस्ताव है। ग्रामीण पथ जो केंद्रीय केंद्र प्रायोजित है, प्रधानमंत्री ग्राम सड़क योजना, उसके तहत 2500 किलोमीटर का पथ बनाया जाएगा और 250 पुल का निर्माण किया जाएगा। तो यहाँ पर देखिए, यहाँ पे हम लोगों ने देखा कि आने वाले वित्तीय वर्ष में पथ निर्माण में 1200 किलोमीटर का पथ बनाया जाएगा, ठीक है, 1200 किलोमीटर का, 1200 किलोमीटर का पथ और 20 पुल पुलिया। लेकिन फिर यहाँ पे भी है कि जो प्रधानमंत्री ग्राम सड़क योजना है उसके तहत 250 पुल का निर्माण कराया जाएगा। उसके बाद क्या है, केंद्र प्रायोजित योजना road connectivity project for left wing extremist area R C P L W E A के तहत 500 किलोमीटर पथ और 50 पुल का निर्माण कराया जाएगा। तो आप यहाँ पे याद रखेंगे ये दो योजना है, केंद्र प्रायोजित प्रधानमंत्री ग्राम सड़क योजना और ये देखिए दोस्तों प्रायोजित दो होता है, एक केंद्र प्रायोजित होता है, यहाँ पे जैसे लिखा केंद्र प्रायोजित, केंद्र प्रायोजित होता है और एक केंद्र क्षेत्र होता है। केंद्र क्षेत्र में क्या होता है, जो भी फंडिंग होता है, जो फाइनेंस किया जाता है वो भी योजना को उसका सौ प्रतिशत पूरा केंद्र देती है। लेकिन केंद्र प्रायोजित में क्या होता है, कुछ प्रतिशत राज्य सरकार देती है और कुछ केंद्र देती है, यानी कि सिक्सटी फोर्टी का भी रेशियो होता है या फिफ्टी फिफ्टी का भी हो सकता है, ठीक है। बस आप इसे याद रखेंगे, प्रायोजित और केंद्र क्षेत्र का दोनों में अंतर क्या है।
मुख्यमंत्री, देखिए यहाँ पे राज्य संपोषित, ये सिर्फ राज्य सरकार मुख्यमंत्री ग्राम सड़क योजना लॉन्च करने का प्रस्ताव रखा गया है, तो ये भी काफ़ी इम्पोर्टेंट है। एक योजना है राज्य मुख्यमंत्री ग्राम सड़क योजना, ठीक है। और इसके लिए जो है इस योजना के तहत 2022-23 में 1000 किलोमीटर ग्रामीण पथ का निर्माण कराया जाएगा। उसके बाद है मुख्यमंत्री ग्राम सेतु योजना, और इसके तहत 70 पुलों का निर्माण कराया जाएगा। यानी कि दो योजना हो गए यहाँ पे, मुख्यमंत्री ग्राम सड़क योजना, ठीक है, मुख्यमंत्री ग्राम सड़क योजना, इसके तहत 1000 किलोमीटर पथ का निर्माण कराया जाएगा और मुख्यमंत्री ग्राम सेतु योजना, इसके तहत 70 पुल का निर्माण कराया जाएगा। उसके बाद है भवन निर्माण, तो श्री कृष्ण लोक प्रशासन संस्थान का नया भवन, ये कुछ खास नहीं। हाँ, यहाँ पे एक इम्पोर्टेंट है कि श्री कृष्ण लोक प्रशासन संस्थान कहाँ पे है, तो ये रांची में है, ठीक है, रांची में। यहाँ पे क्या होता है, जो भी अब जेपीएससी वगैरह जो जो भी प्रशासनिक अधिकारी होते हैं उनकी ट्रेनिंग झारखंड सरकार के द्वारा जो भी प्रशासनिक अधिकारों अधिकारियों की नियुक्ति होती है उनकी ट्रेनिंग, उनका प्रशिक्षण जो होता है वो यहीं पे होता है। और आने वाले वित्तीय वर्ष में नई दिल्ली में दूसरे झारखंड भवन और दुमका में कन्वेंशन सेंटर का निर्माण कराया जाएगा। तो यहाँ पे दिल्ली में जो है एक झारखंड भवन बन चुका है, ये दूसरा झारखंड भवन बनेगा और दुमका में क्या होगा, कन्वेंशन सेंटर बनेगा। ये काफ़ी इम्पोर्टेंट है, आप इसे याद रखेंगे। उसके बाद हम लोग देखते हैं परिवहन। परिवहन में क्या होगा, साहेबगंज में, साहेबगंज का जो ज़िला है उसको मल्टी मॉडल, जो साहेबगंज में मल्टी मॉडल टर्मिनल है उसके पास क्या होगा, इंडस्ट्रियल कम लॉजिस्टिक पार्क का भी निर्माण कराया जाएगा। उसके बाद परिवहन विभाग के तहत परिवहन विभाग जो है उसको पूर्णतः कैशलेस सिस्टम लागू कर दिया गया है, यानी कि जो भी काम है परिवहन में वो पूरा का पूरा कैशलेस होता है। और वाहन का गुणवत्ता और फिटनेस जांच करने के लिए क्या हो गया है, ऑटोमेटेड टेस्टिंग स्टेशन बनाया जाएगा। तो यहाँ पे दो इम्पोर्टेंट हो गए, एक तो जो इंडस्ट्रियल कम लॉजिस्टिक पार्क बनाया जाएगा कहाँ पे, मल्टी मॉडल टर्मिनल के नज़दीक में, और ये मल्टी मॉडल टर्मिनल कहाँ पे है, तो साहिबगंज में है। परिवहन विभाग को पूर्णतः कैशलेस बनाया जाएगा। उसके बाद वाहन का गुणवत्ता और फिटनेस जांच के लिए क्या होगा, ऑटोमेटेड टेस्टिंग स्टेशन बनाया जाएगा। आगे है नगर विमानन, वैमानिकी प्रशिक्षण को गतिशील बनाने के लिए क्या होगा, नया प्रशिक्षण पाठ्यक्रम प्रारंभ करने के उद्देश्य से क्या होगा, झारखंड फ्लाइंग इंस्टीट्यूट नामक सोसाइटी का गठन करने का प्रस्ताव है। तो ये काफ़ी इंपॉर्टेंट है। झारखंड फ्लाइंग इंस्टीट्यूट नामक एक सोसाइटी बनाया जाएगा, किस लिए, तो जो नगर विमानन है मतलब वैमानिकी है उसको प्रशिक्षण देने के लिए और राज्यवासियों को सस्ते दर पर एयर एम्बुलेंस सुविधा देने के उद्देश्य से क्या होगा, सरकार एयर एम्बुलेंस शुरू करने वाली है वेट लीज पर, ठीक है। उसके बाद विमान क्षेत्र में निवेश को बढ़ाने के लिए क्या किया गया है, राजकीय नागर विमानन नीति 2022 का गठन किया जाएगा, ठीक है। तो ये काफ़ी इम्पोर्टेंट है। झारखंड फ्लाइंग इंस्टीट्यूट नामक सोसाइटी बनाया जाएगा, उसके बाद एयर एम्बुलेंस शुरू की जाएगी और राजकीय नागर विमानन नीति 2022 का गठन किया जाएगा। और इसके बाद है साहेबगंज सड़क रेल, सड़क रेल एवं जल तीनों मार्गों से जोड़ते हुए जोड़ते हुए एक मल्टी मॉडल हब के रूप में उभर रहा है। और साहेबगंज में जो है एक हवाई अड्डा का भी निर्माण का प्रस्ताव रखा गया है। तो इस यहीं पे है एक आपको बता दूं कि देवघर में जो है इंटरनेशनल हवाई अड्डा बन रहा है, बन के लगभग तैयार हो गया है, ठीक है, अंतर्राष्ट्रीय हवाई अड्डा, ठीक है। एक तो रांची में है हवाई अड्डा, एक यहाँ पे देवघर में भी बन गया है। उसके बाद है ऊर्जा के क्षेत्र में राज्य सरकार ने केंद्र सरकार की योजना और रिवैम्प डिस्ट्रीब्यूशन सेक्टर स्कीम में शामिल होने का निर्णय लिया है। और देखिए इस योजना, अब अब आप पूछेंगे कि रिवैम्प डिस्ट्रीब्यूशन सेक्टर स्कीम क्या है, तो इसमें क्या होता है, इस योजना के में जो बिजली के नेटवर्क है उसको विस्तार किया जाता है, आधुनिकीकरण किया जाएगा और उचित ऊर्जा लेखांकन यानी एनर्जी अकाउंटिंग और प्रीपेड मीटर की स्थापना की जाएगी। तो रिवैम्प डिस्ट्रीब्यूशन सेक्टर स्कीम क्या है, तो इसके तहत आधुनिकीकरण किया जाएगा, बिजली का विस्तार किया जाएगा और प्रीपेड मीटर लाग की स्थापना की जाएगी। उसके बाद जो है सोलर पॉलिसी लागू किया गया है और इसके तहत सोलर पावर प्लांट और सोलर आधारित उद्योग और आने वाले वित्तीय वर्ष में एक हज़ार मेगावाट बिजली उत्पादन का लक्ष्य रखा गया है। तो आपसे क्वेश्चन पूछ सकता है कि आने वाले वित्तीय वर्ष में कितने मेगावाट बिजली उत्पादन का लक्ष्य रखा गया है सोलर नीति के तहत, तो वो है एक हज़ार मेगावाट। ठीक है, तो आप इसे याद रखेंगे, सौर ऊर्जा से उत्पादन करने का लक्ष्य रखा गया है। और जो भी गरीब परिवार हैं उनको मासिक सौ यूनिट बिजली जो है मुफ्त मुफ्त दिया जाएगा। ये भी प्रस्ताव रखा गया है कि जो ग्रामीण लोग हैं परिवार, उनको प्रत्येक महीना सौ यूनिट बिजली मुफ्त दिया जाएगा। उसके बाद है उद्योग। उद्योग में क्या है, आईटी और आईटीज बायोटेक्नोलॉजी स्टार्टअप को प्रोत्साहित करने के लिए क्या होगा, स्टार्टअप कैपिटल वेंचर फंड की स्थापना की जाएगी। उसके बाद prime minister employment generation programme के तहत छः हज़ार युवक युवतियों को रोजगार से जोड़ने का लक्ष्य रखा गया है। और Jharkhand institute of craft and design G G I C D को आने वाले वित्तीय वर्ष में शैक्षणिक सत्र में प्रारंभ करने का, यानी कि Jharkhand institute of craft and design को जो है आने वाले शैक्षणिक सत्र में शुरू किया जाएगा। और झारखंड इंडस्ट्रियल पार्क पॉलिसी और झारखंड इलेक्ट्रिक व्हीकल पॉलिसी लागू किया किया जाएगा। किस लिए? तो नए उद्योग स्थापित करने के उद्देश्य से। ठीक है, तो आप इसे याद रखेंगे कि नए उद्योग स्थापित करने के उद्देश्य से क्या होगा, झारखंड इंडस्ट्रियल पार्क पॉलिसी और झारखंड इलेक्ट्रिक व्हीकल पॉलिसी लागू किया जाएगा। उसके बाद है नगर विकास एवं आवास। इसके तहत क्या है, रांची में एक कम्प्रिहेंसिव मोबिलिटी प्लान का निर्माण किया जा रहा है। वित्तीय वर्ष में रांची, जमशेदपुर, धनबाद में आधुनिक सिटी बस सेवा प्रारंभ की जाएगी, जो फर्स्ट चीज़ है। और दूसरा जो है मॉडर्न अंतर्राज्यीय बस अड्डे का निर्माण भी कराया जाएगा। कहाँ कहाँ कराया जाएगा? रांची, जमशेदपुर, धनबाद, ठीक है, तीन जिलों में सिटी बस सेवा, आधुनिक सिटी बस सेवा और मॉडर्न अंतर्राज्यीय बस अड्डा। और वित्तीय वर्ष 2022-23 में नवगठित दस नगर निकाय निकाय और गुमला, लोहरदगा एवं जामताड़ा में पाइप्ड वाटर सप्लाई की नई योजना का कार्य प्रारंभ किए जाएंगे। ठीक है, यानी कि 2022-23 में क्या होगा, जो नवगठित 10 नए नगर निकाय गठित हुए हैं और गुमला, लोहरदगा, जामताड़ा में क्या होगा, पाइप्ड वाटर सप्लाई की योजना प्रारंभ की जाएगी। ये था नगर विकास एवं आवास। अब हम लोग देखते हैं पर्यटन कला एवं पर्यटन कला संस्कृति, युवा एवं खेलकूद में क्या क्या होगा। पर्यटन नीति लागू की गई है 2021, जो 5 वर्षों तक प्रभावी रहेगी। और विभिन्न डैम, जलाशय, जल क्रीड़ा के अवसर उपलब्ध कराए जाएंगे। विभिन्न जलाशयों को जोड़कर टूरिस्ट सर्किट विकसित किए जाएंगे। ठीक है, टूरिस्ट सर्किट बनाए जाएंगे। उसके बाद है राज्य विभिन्न जलप्रपात में आधारभूत संरचना के विकास किया जाएगा। जो भी वाटरफॉल है वहाँ पे क्या होगा, जो भी बेसिक इंफ्रास्ट्रक्चर है उसको विकसित किया जाएगा। और जैसे कि स्काई वॉक हो गया, रोपवे, ठीक है, इससे क्या होगा, पर्यटन को बढ़ावा मिलेगा और पर्यटन आकर्षित होंगे, राज्य सरकार का राजस्व बढ़ेगा, जिससे कहीं ना कहीं राज्य के लोगों के लिए लाभदायक रहेगा। उसके बाद खेलकूद हेतु आधारभूत संरचना एवं विकास का विकास क्या होगा, अगले वित्त वर्ष में नई खेल नीति घोषित की जाएगी, यानी कि आने वाला है नई खेल नीति। किससे क्या होगा, जो भी युवा है उसको सामाजिक, मानसिक, बौद्धिक, सांस्कृतिक और खेल विकास हेतु राज्य में, राज्य के गांवों में सिद्धू कानू विकास होगा। नई खेल नीति लाएगी और इस नई खेल नीति के तहत फिर क्या होगा, सिद्धू कानू युवा क्लब की स्थापना की जाएगी। कहाँ में, राज्य के गांवों में। ठीक है, तो ये काफ़ी अच्छा पहल है। उसके बाद हम लोग आगे देखते हैं सूचना प्रौद्योगिकी एवं ई गवर्नेंस। इसमें क्या क्या किया गया है, आईटी, नई आईटी पॉलिसी, यहाँ पे हम लोगों ने देख लिया क्या, नई खेल नीति। अब यहाँ पे क्या है, नई आईटी पॉलिसी, ये भी लाया जाएगा। किस लिए, तो आईटी क्षेत्र को विकसित करने के लिए। और झारखंड अंतरिक्ष उपयोग केंद्र, तो आपसे पूछा जाएगा झारखंड अंतरिक्ष उपयोग केंद्र कहाँ पे है, तो ये रांची में है। यहाँ पे क्या होगा, एक राज्य स्तरीय भौगोलिक सूचना तंत्र प्रयोगशाला स्थापित करने का भी प्रस्ताव रखा गया है। उसके बाद देखिए दोस्तों, यहाँ पे राज्य सरकार ने एक पहल की थी कि बजट में जो सुझाव देना चाहते हैं वो सुझाव दे सकते थे। तो उसमें क्या है, एक हमर अपन बजट नाम से मांगा गया था, जिसमें राज्य सरकार को जो भी सुझाव मिले हैं उसमें स्टार्टअप फंड बनाने का प्रस्ताव रखा गया है और इसके लिए जो है पचास करोड़ रुपए का प्रावधान किया गया है। वही यहाँ पे लिखा हुआ है कि हमर अपन बजट में प्राप्त सुझावों के आधार पर राज्य में स्टार्टअप फंड बनाने का प्रस्ताव है। मतलब ये सुझाव आया था स्टार्टअप फंड बनाने के लिए और इसके लिए पचास करोड़ जो है प्रस्तावित किए गए हैं। सूचना एवं जनसंपर्क, इसमें क्या क्या किया गया है, रांची में प्रेस क्लब सुचारू रूप से संचालित है और धनबाद और देवघर में प्रेस क्लब निर्माणाधीन है। तो प्रेस क्लब कहाँ कहाँ पर बन रहा है, अभी देवघर और धनबाद में बन रहा है, अभी रांची में चल रहा है, बना हुआ है। और पत्रकारों को स्वास्थ्य बीमा का लाभ देने के लिए क्या हुआ, झारखंड राज्य सरकार पत्रकार स्वास्थ्य बीमा योजना लागू किया गया है। उसके बाद हम लोग देखते हैं गृह कार्य एवं आपदा प्रबंधन, इसमें क्या है, विधि विज्ञान प्रयोगशाला के सुदृढ़ीकरण के लिए data analysis, cyber forensic, mobile forensic van equipment and electronics item, kits, tool, chemical एवं संबंधित सुविधाओं को बढ़ाए जाने का प्रस्ताव है। ठीक है, और मानवाधिकार के उल्लंघन को रोकने के लिए क्या किया जाएगा, जैसे क्या होता है ना कि आप आ, थानों में पुलिस की मार से कभी-कभी क्या होती है कि बहुत ही गंदे तरीके से मारपीट करते हैं पुलिस वाले, तो इस चीज़ को रोकने के लिए मानवाधिकार को का उल्लंघन होता है, उसको रोकने के लिए, क्योंकि देखिए पुलिस को किसी भी तरह से कितना भी बड़ा दोषी हो उसको जो भी अपराधी होता है उसको मारने का कोई राइट नहीं बनता है। ठीक है, तो उसको रोकने के लिए क्या किया गया है, सभी थानों में सीसीटीवी कैमरा लगाया जाएगा ताकि जो भी कुछ कार्रवाई हो तो सीसीटीवी कैमरा में कैद हो सके और उसके डर से कुछ पुलिस वाले जो है अपन वो मारपीट नहीं करें। Crime and criminal tracking network system परियोजना, इसके तहत क्या है, पुलिस रिकॉर्ड का डिजिटाइजेशन किया जाएगा, ऑनलाइन एफआईआर की सुविधा, समाधान पोर्टल के अंतर्गत पुलिस से संबंधित ऑनलाइन सेवा। ठीक है, उसके बाद जो भी समाधान पोर्टल क्या है, मतलब पुलिस से संबंधित जो भी सेवा है उसको आप ऑनलाइन ले सकते हैं।
न्यायालय, जेल अभियोजन, न्यायालय में पेशी होता है, विज्ञान, विधि विज्ञान प्रयोगशाला, डाटा का आदान प्रदान, योजना प्रक्रियाधीन है। और राज्य में कहाँ कितने थानों में ये लागू है यह व्यवस्था, 514 थानों में, ठीक है। आगे है वित्त में। वित्त में क्या है कि सभी कर्मियों को पेपरलेस माध्यम से उनके वेतन का भुगतान करेंगे। देखिए पेपरलेस के माध्यम से वेतन भुगतान होगा और सिंगल नोडल अकाउंट, इसके माध्यम से क्या होगा, योजनाओं को संचालित किया जा रहा है और लाभुकों को ससमय बैंक राशि बैंक में भी हस्तांतरित हो जाएगा इसके तहत सिंगल नोडल अकाउंट के माध्यम से। और जो सबसे इम्पोर्टेंट चीज़ है यहाँ पे देखिए बजट के बारे में बताया गया कि झारखंड में आउटकम बजट सूत्रित करने की प्रक्रिया 2020-21 में शुरू की गई थी, यानी कि इस बार का भी जो बजट है वो भी आउटकम बजट है और इसकी शुरुआत 2021-22 में हुई थी। ये काफ़ी इंपॉर्टेंट है, वीपीआई बोल सकते हैं इसको, तो आप इसे याद रखेंगे कि कब शुरू की गई थी, किस वित्त वर्ष में किस शुरू की गई थी, 2021-22 में। और इस उस समय जो है 11 विभाग द्वारा आउटकम बजट सूत्रित किया गया था और आने वाले जो वित्त वर्ष हैं उसमें 13 विभाग को आउटकम का गठन किया गया है और कुल 314 योजनाओं को आउटकम बजट में सम्मिलित किया गया है। और यहाँ पे देखिए वित्त वर्ष 2022-23 के आउटकम बजट में योजना के उद्देश्य के साथ साथ उनके क्रियावन क्रियान्वयन हेतु टारगेट तथा इंडिकेटर को स्पष्ट अंकित किया गया है, ठीक है। देखिए टारगेट इंडिकेटर क्या है दोस्तों, जैसे कि दोनों चीज़ देखा जाता है कि जो आउटकम बजट होता है उसमें दो चीज़ देखा जाता है, एक तो देखा जाता है प्रदर्शन, ठीक है, और परिणाम। प्रदर्शन और परिणाम, आपने कैसा परिणाम दिखा, आप प्रदर्शन कैसा कर रहे हैं उसके लिए। तो यहाँ पे देखिए योजना के क्रियान्वयन के बाद उनसे प्राप्त होने वाले आउटपुट एवं आउटकम को भी स्पष्ट रूप से प्रावधानित किया गया है। देख लेते हैं हम लोग, मतलब आउटकम बजट के बारे में बताया गया। देखिए यहाँ पे हम देख लेते हैं कि आउटकम बजट क्या होता है। तो सबसे पहले इसका जो शुरुआत हुआ था आउटकम बजट का, वो 2005 में शुरू हुआ था। और किसने शुरू की गई थी, पी चिदम्बरम ने दो दो हज़ार पाँच में, जब वे वित्त मंत्री थे। और इस बजट का प्रयोग किसी मंत्रालय अथवा विभाग के लिए किया जाता है, मतलब किसी मंत्रालय के द्वारा किया जाता है, के लिए किया जाता है या फिर विभाग के लिए, जिसमें बजट में आवंटित की गई राशि का प्रयोग भौतिक लक्ष्यों का निर्धारण और मूल्यांकन के लिए किया जाता है। जो भी लक्ष्य दिए गए हैं उसके मूल्यांकन के लिए किया जाता है और निर्धारण के लिए परिणाम और प्रदर्शन को एक साथ देखा जाता है। ठीक है, तो ये होता है आउटकम बजट कि आपने प्रदर्शन कैसा दिखाया है, परिणाम क्या है आपका। ठीक है, तो दोस्तों ये था पूरा वीडियो और इसमें हम लोगों ने बजट में जो भी महत्वपूर्ण योजनाएं थे, जो भी महत्वपूर्ण प्रस्ताव थे, सबके बारे में हम लोगों ने देख लिया। आपको वीडियो कैसा लगा हमें ज़रूर कमेंट करके बताएं और अगर आप हमारे चैनल को पहली बार देख रहे हैं तो सब्सक्राइब करें और अपने दोस्तों को भी शेयर करें। और कहीं भी कुछ मिस्टेक हुआ होगा रीडिंग करने में तो उसके लिए माफ़ कीजिएगा। और इसी तरह का वीडियो आगे देखने के लिए आप सब्सक्राइब करने के साथ साथ बेल आइकन को भी क्लिक कर दें ताकि आपको नए वीडियो की नोटिफिकेशन मिल जाए। चलिए दोस्तों, अब मिलते हैं नए वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद। अपना ख्याल रखें। Thank you.